हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर आज 25 लेक्चर है। इस 25 लेक्चर में आज सब्जेक्ट होगा आपका इन्वायरमेंट एंड इकोनॉमिक्स, ठीक है, मेन, और जो आपका रहता है यूपी स्पेशल वो तो रहेगा ही। तो चलिए हम एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। ये आपका इन्वायरमेंट के जितने भी लगभग क्वेश्चन हम ले लिए हैं National park से, ठीक है। यहाँ पर आपका वही मैप लाए हैं ताकि आपका जो कल मैप लाए थे, ताकि आपका राज्यसभा में सीट, लोकसभा में सीट एक बार फिर रिवीजन करवा सकें। ये है। इसके बाद आपका इकोनॉमिक्स है, ठीक है। इकोनॉमिक्स के बाद हमने लाया है आपका उत्तर प्रदेश स्पेशल। उत्तर प्रदेश स्पेशल के बाद इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कंप्यूटर से आपके क्वेश्चन बने हैं। तो चलते हैं। इसके बाद आपका लास्ट में तीस क्वेश्चन का टेस्ट है जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, वो क्वेश्चन का हम टेस्ट कर लेंगे। तो चलते हैं, पहला क्वेश्चन हम देखते हैं, क्या मतलब देखते हैं कौन सा है। देखिए कहाँ से हम शुरू करते हैं, हम नॉर्थ ईस्ट से शुरू करते हैं। यहाँ देखिए लिखा गया है नाम दफा राष्ट्रीय पार्क। ये नाम दफा राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश के चांगलांग जिले में। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरासी में। तो अगर आपको ज़्यादा न याद करना हो, यही याद करना हो, नाम दफा राष्ट्रीय पार्क कहाँ है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए सिक्किम के बारे में एक चीज़ याद रखिएगा, सिक्किम राज्य के क्षेत्र का अधिकतम परसेंटेज National park के अंतर्गत आता है, मतलब इसका जितना परसेंट है अधिकतर यहाँ पर National park ही है। केबुल लामजाओ, केबुल लामजाओ मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में है। कहाँ पर? केबुल लामजाओ मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में है। तो केबुल लामजाओ के बारे में क्वेश्चन पूछ लेता है। मिजोरम स्थित national park Phawngpui blue mountain park के नाम से भी जाना जाता है। ये एम पी पी सी एस में क्वेश्चन आया है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि फांग, फांग, फवांगपुई को किस राष्ट्रीय National park के नाम से जाना जाता है? ब्लू माउंटेन पार्क के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मेघालय में बाल फक्रम है। बाल फक्रम National park कौन है? मेघालय में आपका बाल फक्रम। मानस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? असम में, ये तो सभी जानते होंगे, ठीक है। त्रिपुरा में बिसन National park, ये क्वेश्चन आईएएस में आया था कि बिसन National park कहाँ पर है? आपका त्रिपुरा में आपका पड़ता है। तो मानस कहाँ पर? असम में। नामदफा अरुणाचल प्रदेश में, केबिल लामजाओ मणिपुर में, मिजोरम में ब्लू माउंटेन पार्क या फांगुईपुई, ये दोनों याद रखिएगा। अब चलते हैं इधर।
वाल्मीकि बिहार में, सबको पता होगा वाल्मीकि कहाँ है, बिहार में। बेतला National park झारखंड में है, बेतला National park झारखंड में है। इसके बाद यहाँ नीचे जब आएंगे तो सिमलीपाल, सिमलीपाल कहाँ है, उड़ीसा में है। और भीतरकनिका भी आपका उड़ीसा में है। तो उड़ीसा में सीटें कितनी है राज्यसभा की, दस सीटें हैं राज्यसभा की, यहाँ भी दस सीटें हैं और ये राजस्थान में भी दस सीटें हैं राजस्थान। तो दोनों एक साथ याद करिए, हो सकता है ऑप्शन एक ही में ऐसे दस सीटें उड़ीसा करके आ जाए दस सीटें और वो एलिमिनेट आपका तीनों हो जाए, ठीक है। तो लक बाई चांस हो सकता है, ऐसा कभी कभी हो जाता है, ठीक है। तो दस सीटें राजस्थान में राज्यसभा की, दस सीटें उड़ीसा में है। देखिए रिवीजन ये कल पढ़ाए थे हमने, लेकिन हमने इस मैप को इसलिए लिया ताकि आपका ये भी रिवीजन हो सके, ठीक है। आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको ऐसा नहीं होगा कि आपका रिवीजन नहीं हो रहा। YouTube पे सभी पढ़ाते हैं लेकिन कोई रिवीजन नहीं करवाता, ठीक है। यही एक चैनल है आपका जो रिवीजन करवाता है बार बार आपका हर चीज़ का, ठीक है। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को बता दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए चमोली ज़िले में क्या है, चमोली ज़िला, इसी में फूलों की घाटी, फूलों की घाटी ये पूछा जाता है कि कई आपका वो दे देंगे क्या, जैसे National park दे देंगे तो उसमें पूछेंगे कौन पूर्णतः शीतोष्ण में अवस्थित है। तो ये देखिए फूलों की घाटी, घाटी आपका पूर्णतः शीतोष्ण में अवस्थित है, ठीक है। शीतोष्ण अल्पाइन, अल्पाइन कटिबंध में अवस्थित है ये आपका फूलों की घाटी। अब देखिए यहाँ पर जिम कार्बेट भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान 1936 ईस्वी में हेली के रूप में, जब ये 1936 में स्थापित हो रहा था जिम कार्बेट National park, ये किस नाम से, हेली नेशनल। अब अंग्रेजों का उस समय ज़माना था तो उस समय राम गंगा ये सब तो रखेंगे नहीं, वो अपने हिसाब से नाम रखेंगे, तो क्या रखे थे, हेली National park, ठीक है। जब उसको ले जाकर जिम कार्बेट बना दिया गया। Raja ji national park, Raja ji national park ये कहाँ है, ये भी आपका उत्तराखंड में है। हेमिस National park, हेमिस, ठीक है, हेमिस आपका कहाँ पे है, ये यहाँ पर है, कहाँ पर, लद्दाख में है। तो हेमिस National park लद्दाख में है। रोहिला National park ये कहाँ पर है, रोहिला National park आपका ये हिमाचल प्रदेश में, तो रोहिला National park हिमाचल प्रदेश में, हेमिस लद्दाख में। दाचीगम बहुत बार पूछा गया है, दाचीगम कहाँ है, ये आपका जम्मू कश्मीर में है। सलीम अली National park ये भी कहाँ पर है? ये जम्मू कश्मीर में है। तो दाचीगम National park, सलीम अली, ये सब National park आपके यहाँ पर है, जम्मू कश्मीर में है। देखिए दो चीज़ ये यहाँ यहाँ याद रखिएगा, कलेसर National park और सुल्तानपुर National park. तो Kalesar national park, Sultanpur national park यह हरियाणा में पड़ता है। तो कलेसर सुल्तानपुर हरियाणा में पड़ता है। तो इधर से एक बार फिर हम रिपीट कर लेते हैं। राजा जी उत्तराखंड में, हेमिस लद्दाख में, रोहिला कहाँ पे पड़ेगा? हिमाचल प्रदेश में, दाचीगम जम्मू कश्मीर में, सलीम अली जम्मू कश्मीर में, कलेसर सुल्तानपुर हरियाणा में। ठीक है, इतना तो याद होगा। सरिस्का कहाँ पर है तो सभी जानते होंगे। सरिस्का कहाँ पर है? यह है आपका राजस्थान में। केवला राष्ट्रीय उद्यान, तो केवला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? केवला देव राष्ट्रीय उद्यान ये भी आप यहाँ पर है, राजस्थान में है। तो ठीक, इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, मतलब ऐसे वे में चलिए ताकि ऐसे आप शॉर्ट नोट से अगर पढ़ेंगे तो कम समय में ज़्यादा चीज़ें आप रिकॉल कर लेंगे। अभी यही सब लोग पढ़ाते हैं, इसको एक दो घंटे में पढ़ाते हैं, लेकिन इसको आप देखिए इतने कम समय में कैसे। अब देखिए नाम ही है इसमें, कॉन्सेप्ट तो कुछ लगना नहीं है कि रोहिला National park आपका कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में, तो क्यों है, ऐसा थोड़ी है। इसमें तो सिर्फ याद इतना कर लीजिए बस। कान्हा कहाँ है? मध्य प्रदेश में। भोपाल में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान। अब देखिए ये याद कर लीजिएगा वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, क्योंकि ये नहीं याद होता है। कान्हा तो याद होगा, बांधवगढ़ याद होगा, लेकिन वन विहार नहीं होगा। ठीक है, दो चीज़ें याद रखिएगा, बांदीपुर और बांधवगढ़ में कंफ्यूज मत होइएगा। जब बांधवगढ़ आए तो मध्य प्रदेश में, और बांदीपुर जब आए तो वो कहाँ पर होगा? कर्नाटक में। नहीं तो ये दोनों में आप कंफ्यूज हो जाएं, नाम एक ही लगता है। इंद्रावती National park बहुत बार पूछा गया है, इंद्रावती जो छत्तीसगढ़ में। चंदौली National park कहाँ है? चंदौली National park महाराष्ट्र में। ठीक है, पापीकोंडा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है, पापीकोंडा आंध्र प्रदेश में है। अंशी National park कर्नाटक में है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान या राजीव गांधी National park, चाहे उसका नाम नागरहोल कर दिया गया है, पहले राजीव गांधी National park था। तो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? ये कर्नाटक में है, या राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान पूछे तब भी। मुल्लम, उसको महावीर स्वामी National park कहते हैं, ये कहाँ पर है? ये गोवा में है। ठीक है, मोल्लम कहाँ है? गोवा में है। गिर National park आपका ये राजस्थान, ये गुजरात में है। ठीक है, इतना याद रखेंगे। चलते हैं यहाँ देखते हैं महात्मा गांधी National park कहाँ है? तो महात्मा गांधी National park आपका ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। तो महात्मा गांधी National park अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। रानी लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय पार्क की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। ये क्वेश्चन शायद आईएएस में पूछा गया था या पीसीएस में, ठीक है। ये जितने क्वेश्चन लिखे गए सब पूछे गए हैं, ये इसको मैं वो बता दिए ताकि ये थोड़ा टफ है ना, इसीलिए। तो रानी झांसी राष्ट्रीय पार्क की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी, वो यहीं पर है अंडमान निकोबार में कैम्पबेल राष्ट्रीय पार्क, ठीक है, इतना याद रखिएगा। अब देखिए कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से बहने वाली नदियाँ, कार्बेट से कौन से, देखिए मतलब यहाँ होना चाहिए ये कार्बेट से उद्यान से बहने वाली नदी है रामगंगा, ये आई एस दो हज़ार तेरह में पूछा गया था। अब ये से क्वेश्चन और बन जाता है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान से कौन सी नदी, ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। और साइलेंट वैली जो केरल में है, देखिए एक शांत घाटी एक फूलों की घाटी, जो शांत घाटी होगी वो केरला में होगी और जो फूलों की घाटी होगी वो कहाँ होगी, उत्तराखंड में होगी, ये याद रखिएगा। साइलेंट वैली से बहने, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान से बहने वाली नदी कौन है, कुंती पुझा नदी है। कुंती पुझा नदी आपका किससे, साइलेंट वैली से होकर बहने वाली नदी है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ से बहती है और कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से रामगंगा नदी बहती है। इतना आपको याद होना चाहिए। चलते हैं, देखिए धूपगढ़ चोटी सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान उसी में आपका धूपगढ़ चोटी स्थित है। भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर आया। कौन कब आया? उन्नीस सौ बहत्तर आया। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए, करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य, आईएएस में क्वेश्चन पूछा गया था कि करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है, ये मध्य प्रदेश में है करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ हमने यहाँ दुधवा क्यों लिखा है, कान्हा क्यों लिखा है, इंद्रावती क्यों लिखा है, बांदीपुर लिखा है, बांधवगढ़ यहाँ है और बांदीपुर यहाँ है। तो देखिए ये पूछा था एक बार आपके पेपर में कि आप यहाँ से नॉर्थ से साउथ में करिए या साउथ से नॉर्थ में करिए, तो बांदीपुर पहले आएगा, इसके बाद इंद्रावती आएगा, फिर कान्हा आएगा, फिर दुधवा आएगा। तो ये आपको सिंपल ही है, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि कहाँ कौन सा है। अब देखिए यहाँ पर ब्रह्म कमल फूलों की घाटी में पाया जाता है, तो फूलों की घाटी कहाँ है, उत्तराखंड में है। और शांत घाटी अगर कहे, साइलेंट वैली कहाँ है, तो ये केरला में है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, साइलेंट वैली केरला में, फूलों की घाटी आपका उत्तराखंड में।
चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य कहाँ है? चंदौली में है, उत्तर प्रदेश के चंदौली में है चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य। यहाँ पर जल्दापारा National park कहाँ है? तो जल्दापारा National park पश्चिम बंगाल में है, वेस्ट बंगाल में है। लोकटक, लोट, लोट, लोकटक झील मणिपुर में लोकटक झील है। देखिए, अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि जो कावेरी बेसिन में कौन-कौन से National park हैं, तो कावेरी बेसिन में आपका कौन सा National park है? वायनाड वन्यजीव अभयारण्य है, जहां से राहुल गांधी जी चुनाव लड़ते हैं। सत्यमंगलम National park है और नागल होल National park. तो ये कावेरी नदी के बेसिन में ये आपके तीनों National park पाए जाते हैं। कौन-कौन से? नागरहोल National park, सत्यमंगलम, और सत्यमंगलम कहाँ है? ये तमिलनाडु में, नागरहोल कर्नाटक में और वायनाड केरला में। तो ये आपके कावेरी में। अब पूछ ले गोदावरी बेसिन में कौन सा आपका आ, ये National park पाया जाता है? तो पापीकोंडा National park Godavari basin में पाया जाता है। ठीक, इतना ये याद रखेंगे। तो तीनों कावेरी बेसिन में स्थित है। अगर मैं आपसे पूछूं कावेरी बेसिन में कौन कौन से National park है, कावेरी बेसिन मतलब जो कावेरी नदी बहती है इसके आसपास का जितना पूरा एरिया है कंटेनमेंट जोन, वहाँ पर पाया जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर National park है, ठीक है, तो ये बोल रहा है। तो नागर हो ये गोदावरी बेसिन में पापी कोंडा National park है, ठीक है। इसके बाद यहाँ तो देख ही लिए कावेरी बेसिन में नागरहोल, सत्यमंगल, वायनाड, ठीक है, वायनाड वन्यजीव अभयारण्य है। साइलेंट वैली केरल में है। अब देखिए यहाँ पर एराविकुलम प्रोटेक्टेड एरिया है, किसका? नीलगिरी तहर का और मैकाक का। तो एराविकुलम प्रोटेक्टेड एरिया कहाँ है? ये केरला में है। और ये नीलगिरी तहर और मैकाक का, ये आप जो नीलगिरी तहर और मैकाक का संरक्षित किया जाता है यहाँ पर, ठीक है। कुछ छूटा तो नहीं, आप देख लीजिए। हाँ देखिए आसन कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ है? उत्तराखंड में है आसन कंजर्वेशन रिजर्व, ठीक है। तो कहाँ लोकेटेड है? उत्तराखंड में लोकेटेड है। अब देखिए एक बार हम देख लेते हैं, राज्यसभा यहाँ देख लेते हैं, लोकसभा बाद में देखेंगे। यहाँ 18 सीट कहाँ की किसकी है? 18 सीट तमिलनाडु की है राज्यसभा में। 9 सीट किसकी है? आपका केरल में है। 11 सीट किसकी है? आंध्र प्रदेश में है। 12 सीट किसकी है? तो ये कर्नाटक है। तो कर्नाटक आंध्र प्रदेश, तो जब लेफ्ट राइट हैंड देखेंगे तो 11, लेफ्ट हैंड आप देखेंगे तो 12, तो 11 12, तो राइट में 11 लेफ्ट में 12, ऐसे मैप में देख के बता दीजिएगा। और नीचे 18 9, तो मतलब 9 दूनी 18, तो यहाँ 9 हो गया, यहाँ दूनी 18, ठीक है। ये यहाँ क्या पढ़े थे, सिर्फ आप यहाँ पर एक सिक्किम वाला लगा दीजिएगा और मिजोरम वाला, अब मिजोरम नागालैंड तीन ये जो स्टेट है एक एक है। और पूरे जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, इंडिया में है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, वो सब किस में है, ये आपके दो एक के चलते हैं। जैसे मेघालय भी दो एक है, त्रिपुरा भी दो एक है, अरुणाचल प्रदेश भी दो एक है, यहाँ मणिपुर भी दो एक है, लेकिन ये जो मिजोरम है नागालैंड है एक एक के हैं, मतलब एक राज्यसभा की एक लोकसभा की। जो कल बच्चे वीडियो देखे होंगे उन सबको इस याद हो रहा होगा कल वाला। सोलह सीटें बिहार में है, सोलह सीटें कहाँ पे है, दो जगह, तो आपके ये राजस्थान, वो सॉरी राजस्थान बोल रहे हैं, ये बिहार में और पश्चिम बंगाल में दोनों जगह सोलह सोलह सीटें हैं, ठीक है। तो एक हटा दीजिए छः सीटें, तो छः सीटें कहाँ के, झारखंड में है। दस सीटें कहाँ है, ये उड़ीसा में, और दस सीटें आपके राजस्थान में है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अस्सी और इकतीस तो जानते होंगे, अस्सी हमारे यहाँ लोकसभा सीट है, इकतीस राज्यसभा सीट है। ग्यारह सीट कहाँ, गुजरात के, मोदी जी के यहाँ ग्यारह सीट है। उन्नीस सीट उद्धव ठाकरे जी के यहाँ है, ठीक है, उन्नीस सीट वहाँ पर है। सात सीट कहाँ है, तेलंगाना के यहाँ है, ठीक है। तेलंगाना में आपका सात सीट पड़ती है राज्यसभा की, सात सीट राज्य, अभी हम राज्यसभा ही बता रहे हैं, ठीक है। तो इतना आपको याद। अब असम में सात सीट पड़ती है, ठीक है, तो असम में सात सीट पड़ती है, सात सीट पंजाब में पड़ती है। असम में भी कितना सीट पड़ती है, सात सीट। तो पंजाब में तीन अक्षर से बना है, असम भी तीन अक्षर से, सात वहाँ सात यहाँ। जब पंजाब याद करिए तो असम भी याद कर लीजिए करिए। और जब यहाँ पर क्या याद करेंगे, उड़ीसा याद करेंगे तो क्या याद करेंगे, राजस्थान, क्योंकि दस दस यहाँ है, दस के नीचे इधर चलेंगे तो ग्यारह आ जाता है गुजरात में, ठीक है। फिर गुजरात से इधर चलेंगे तो उन्नीस आ जाता है, उन्नीस से इधर चलेंगे तो बारह आ जाता है, ठीक है, फिर नौ, ऐसे ऐसे चलते रहिए। आई होप इतना याद हो गया होगा। अब देखिए इकोनॉमिक्स देखते हैं। आम आदमी बीमा योजना 2007 में लॉन्च किया गया था। कब? 2007 में आम आदमी बीमा, ये देखिए 2021 में आया है, एकदम पुराना स्कीम आपसे पूछ लिया है। तो पुराना नया कोई भी स्कीम हो आप उसको याद रखिएगा, क्योंकि ये नहीं है कि वो इस गवर्नमेंट ने लॉन्च नहीं किया तो वो नहीं पूछेगा, वो भी पूछ लेता है, ठीक है। जो पेपर बनाता है वो ये सब नहीं देखता, वो उसका देखता है कहाँ टफ बन रहा है पेपर, वो करता है। तो UPPCS 2021 में क्वेश्चन आया था, आम आदमी बीमा योजना 2007 में, पीएम आत्मनिर्भर योजना 2021 में, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना 2018 में, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 2015 में, ठीक है।
तो ये याद रखिएगा प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा 2015 में। देखिए ये भी याद रखिएगा, पीएम जन आरोग्य अभियान 2018 में लॉन्च किया गया। पीएम वय वंदना योजना वंदन योजना 2017 में लॉन्च किया गया। पीएम रोजगार प्रोत्साहन योजना 2016 में लॉन्च किया गया। स्वच्छ भारत मिशन 2014 में लॉन्च किया गया। स्वच्छ भारत मिशन 2014 में लॉन्च किया गया, ठीक है, गांधी जयंती पर। अब देखिए नई रोशनी कार्यक्रम महिला सशक्तिकरण से संबंधित है। तो नई रोशनी कार्यक्रम महिला सशक्तिकरण से संबंधित है। दिशा कार्यक्रम किससे संबंधित है? दिशा है सूचना प्रौद्योगिकी प्रशिक्षण से है। तो सूचना प्रौद्योगिकी प्रशिक्षण से आपका दिशा कार्यक्रम संबंधित है। प्रधानमंत्री जनधन योजना है वित्तीय समावेशन। वित्तीय समावेशन मतलब क्या होता है? फाइनेंशियल इंक्लूजन से संबंधित है, ठीक है। कि मतलब जो सबका खाता नहीं खोला जा रहा था, ये मतलब कैंप लगा था अब 2000 लगभग पंद्रह पंद्रह के आसपास, सोलह के आसपास, तो वहाँ पर वित्तीय समावेशन था। स्वावलंबन योजना नई पेंशन प्रणाली से संबंधित है। स्वावलंबन योजना नई पेंशन प्रणाली से। अब यहाँ देखते हैं राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 में आया। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 2005 में लॉन्च हुआ। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम उन्नीस सौ पंचानवे, बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम कब लॉन्च किया गया? उन्नीस सौ पंचानवे में। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना उन्नीस सौ निन्यानवे में और संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना 2001 में लॉन्च किया गया, ठीक है। तो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना दो हज़ार उन्नीस, सॉरी, उन्नीस सौ निन्यानवे में। अगर कहें स्वर्ण जयंती ग्राम वो शहरी रोजगार योजना तो वो क्या करेंगे? उन्नीस सौ सत्तानवे में, तीन साल पहले ही लॉन्च किया गया था। संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना 2001 में। अब देखिए स्वदेश स्किल मैपिंग से संबंधित है। स्किल मैपिंग से संबंधित स्वदेश है और संकल्प किससे है? स्किल डेवलपमेंट से संबंधित है। Svanidhi loan scheme for street vendor, तो स्वनिधि जो स्कीम आया था, स्वनिधि स्कीम जो जब कोरोना आया था तो जो रेहड़ी ठेला वेला वाले लगाते नहीं, उनको दस हज़ार रुपये तक का लोन देना था, ठीक है। इसके बाद दूसरी जब वो चुका देते तो फिर बीस हज़ार तक का मिल जाता था, ठीक है। तो स्वनिधि इसी से संबंधित है। स्वाधार योजना, स्वाधार केंद्र नहीं होता तो वहाँ ओमेन जो मतलब जो औरतें हैं वो अगर मतलब उनका कंडीशन सही नहीं है किसी प्रकार से, वो विषम विषम परिस्थितियों से गुजर रही हैं तो उनके लिए स्वाधार केंद्र बनाया जाता है, ठीक है, ठीक है, विषम परिस्थितियों से पीड़ित महिलाओं के लिए। अब देखिए अटल पेंशन योजना की एज क्या है? अट्ठारह कम से कम होना चाहिए, चालीस ऊपर होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए जब इस इस योजना का लाभ लेना है अटल पेंशन एज का। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना बहुत बार आया है, 2000 में आया। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000 में आया, सन 2000 में।
सर्व शिक्षा अभियान 2001 में लॉन्च किया गया। सर्व शिक्षा अभियान, मान लीजिए अगर इतना आप पढ़ लेते हैं इतना, तो आप वहाँ पर पेपर में एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको एक से दो बार रिपीट करके देख लीजिएगा वीडियो अगर नहीं याद हो रहा होगा, ठीक है। साक्षर भारत मिशन 2009 में, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड 1987 में, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन 1988 में, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तासी में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, उन्नीस सौ सत्तासी में ऑपरेशन राष्ट्रीय साक्षरता मिशन 1988 में, ठीक है, ये लॉन्च किया गया। चलते यहाँ देखते हैं मिड डे मील योजना के बारे में देखते हैं। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में लॉन्च किया गया। उन्नीस उनतीस सितंबर 2021 को मिड डे मील योजना का विलय प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण में कर दिया गया। किसका? किसका? प्रधानमंत्री पोषण शक्ति, ठीक है, प्रधानमंत्री पोषण योजना में यह कर दिया गया। तो चाहे आप प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना बोलिए, चाहे प्रधानमंत्री पोषण योजना बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। तो कब कर दिया गया? 2021 में सितंबर। देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत जो आशा होती है, आशा कार्यकर्ता, इनको कहते क्या है? एक्रीडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविटीज़, ठीक, एक्टिविटीज़, ठीक है, को कहते हैं इनको, ठीक है। तो ये आपका H A S H A, ठीक, आशा स्वास्थ्य कार्यकर्ता है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है कि एक्रीडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं इधर। स्वजल धारा किससे संबंधित है? ग्रामीण जलपूर्ति से, हरियाली वाटर शेड से, हरियाली योजना वाटर शेड प्रबंधन से, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क ग्रामीण संपर्क के संबंधित है। अब ये पूछा जाए जिससे राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब लॉन्च किया गया था? 2005 में, 12 अप्रैल 2005 में ये राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन लॉन्च किया गया था। तो इसके बाद 10 ये, ये पूछ लिया जाता है ये किस पंचवर्षीय योजना में लॉन्च किया गया था? तो ये 10वीं पंचवर्षीय योजना में लॉन्च किया गया था। 10वीं पंचवर्षीय योजना कब चला था? 2002 से 2007 तक चला था, ठीक है, 2002 से 2007 तक चला था ये दसवीं पंचवर्षीय। इसी में 2005 को राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन लॉन्च किया गया था। संगम योजना, संगम योजना 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में लॉन्च किया गया था। कब? 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में। 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे विकलांगों के कल्याण के लिए लॉन्च किया गया था। तो ये संगम योजना विकलांग के कल्याण से संबंधित है, ये याद रखिएगा, ठीक है।
अब देखिए अपने उत्तर प्रदेश पर आ गए हैं। पूछा ये जाता है कि अगर एरिया वाइज देखा जाए उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है, तो पहले स्थान पर राजस्थान है, दूसरे स्थान पर मध्य प्रदेश, दूसरा सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है, सबसे ज़्यादा ज़मीन दूसरा मध्य प्रदेश के पास है, पहला राजस्थान के पास है। महाराष्ट्र तीसरे नंबर पे आ जाता है, चौथे नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश आ जाता है। तो देखिए कैसे, पहले आप ऐसे करेंगे, मान लीजिए ये भारत का मैप है, यहाँ से चलेंगे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से कहाँ पर महाराष्ट्र, फिर आपको इधर जाना है, ऐसे याद कर लीजिए। कहाँ से, राजस्थान से, फिर उसके बगल में मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से फिर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र से कहाँ जाएंगे, उत्तर प्रदेश में। तो आंख बंद करिए, ऐसे गोला एक चक्कर ऐसे घुमा दीजिए, फिर ऐसे कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर और क्या है, अनुसूचित जनजाति वाला, सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजाति कहाँ पाई, वो अनु सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला, जनजाति नहीं अनुसूचित जाति वाला, तो अनुसूचित मतलब एससी वाले, तो ये कहाँ पाए जाते हैं सबसे ज़्यादा, ये कहाँ हैं, तो ये उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा इनकी जनसंख्या है। बट जो परसेंट अगर देखा जाए, ठीक, अनुसूचित जाति वाला, तो पंजाब में है, परसेंट में पंजाब सबसे आगे है। अगर वैसे देखा जाए पॉपुलेशन कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में आगे है ज़्यादा, ठीक है। न्यूनतम साक्षरता कितना है, ये श्रावस्ती की है, तो कितना, छियालीस दशमलव सात छः पर, तो श्रावस्ती की साक्षरता सबसे कम है, ठीक है। महिला साक्षरता भी यहाँ कम है, सबसे कम महिला साक्षरता सैंतीस दशमलव जीरो सात परसेंट यहाँ पर महिला साक्षरता है। कितनी बेकार स्थिति है देखिए। अब देखिए देवरिया, देवरिया एक हज़ार सत्रह, ठीक है, देवरिया में एक हज़ार सत्रह क्या है, ये आपका लिंगा अनुपात है। तो पहले लिंगानुपात अगर पूछा जाए तो कौन सा है, ये देखिए यहाँ पर दिखाते हैं पहले, तब वहाँ चलते हैं। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, जौनपुर है, एक हज़ार चौबीस। मतलब यहाँ पर लड़के एक हज़ार हैं, लड़कियाँ एक हज़ार चौबीस है, इसको लिंगानुपात कहते हैं। मतलब अगर मेल देखा जाए, लड़कियाँ लड़के, मतलब मैं सबको काउंट कर रहा हूँ, लड़कियाँ बोल रहा हूँ तो मतलब उसमें सब काउंट हो रहे हैं, पूरी जितने फीमेल हैं, फीमेल हैं उतना। तो फीमेल जौनपुर में एक हज़ार चौबीस है, मेल एक हज़ार पे, ठीक है। आजमगढ़ में एक हज़ार उन्नीस है, देवरिया में एक हज़ार सत्रह है, नौ सौ अट्ठानवे में अट्ठानवे ये यहाँ पर है प्रतापगढ़ में। तो ये आगे तीन का जरूर याद करिए, जौनपुर, आजमगढ़ और देवरिया, ठीक है। ये देखिए जौन आपका जौनपुर यहाँ है, देखिए जौनपुर एक हज़ार चौबीस, आजमगढ़ एक हज़ार उन्नीस और देवरिया एक हज़ार सत्रह। और सबसे ज़्यादा कहाँ पे जाएगा, ये एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार उन्नीस, एक हज़ार सत्रह और ये प्रतापगढ़ उन्नीस नौ सौ अट्ठानवे में, ठीक है। तो जौनपुर सबसे ज़्यादा जाएगा। सर्वाधिक महिला जनसंख्या कहाँ है? तो सर्वाधिक महिला जनसंख्या पूछे सबसे ज़्यादा महिला कहाँ रहती हैं? तो प्रयागराज में, सबसे ज़्यादा प्रयागराज में महिला रहती हैं। अगर ये आपसे पूछे सर्वाधिक पुरुष कहाँ रहते हैं तो ये ही आपके सर्वाधिक पुरुष रहते हैं। अब देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वालों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों की सबसे ज़्यादा जनसंख्या आपका प्रयागराज में है। कहाँ पर? प्रयागराज में। अब देखिए सर्वाधिक जनजातीय वाला जनपद कौन है? मतलब सबसे ज़्यादा जनजाति कहाँ रहती हैं? तो सर्वाधिक जनजातीय वाला सोनभद्र है, ठीक है, यहाँ पर। देखिए दूसरा सबसे अधिक जनजातीय, तो पहला सबसे अधिक जनजातीय सोनभद्र में रहती हैं, दूसरा ललितपुर में है, ठीक है, जैसे सामने सामने, ठीक है, तो ये ललितपुर में सामने सामने से क्या बताया था आपका, उड़ीसा में जितनी दस सीटें हैं राजस्थान में भी आपकी दस सीटें हैं। किसकी? राज्यसभा की। हम दो तीन दिन ऐसे मैप यही वाला लेकर आएंगे, जो ये वाला मैप है ना आपका पीछे दिखाया था, ये वाला आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अट्ठारह सीटें काउंट करिए। अभी पहले दो तीन दिन हम आपको सिर्फ राज्यसभा बता देंगे, एक एक चीज़ जबान पर रट जाएगी आपकी। नौ, ठीक है, ग्यारह है, ठीक है, ये ऐसे याद करेंगे अभी। अब देखिए यहाँ पर तो हो गया। अब देखिए न्यूनतम जन घनत्व वाले राज्य सोनभद्र, हमीरपुर, महोबा, सबसे कम घनत्व जन घनत्व कौन है? अब मतलब न्यूनतम जन घनत्व वाले राज्य, मतलब जनसंख्या घनत्व बहुत कम है, सोनभद्र और हमीरपुर इधर है, देखिए हमीरपुर और कौन सा है यो पहले, अगर पहले देखा जाए ललितपुर है, ठीक है, तभी मैं कह रहा हूँ कैसे सोनभद्र, देखिए ललितपुर यहाँ दिया गया है, तो ललितपुर पहले पे है, दूसरे पे सोनभद्र है, तीसरे पे हमीरपुर है, चौथे पे आपका महोबा है, ठीक है। ललितपुर, सोनभद्र, हमीरपुर, महोबा, ये सबसे कम घनत्व, मतलब ये कहने का इनका क्या मतलब है, एरिया इतना बड़ा है, रह इतने लोग हैं। और सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व गाजियाबाद में है। यहाँ इतना एरिया है और इतने में इतना जितना इसमें बिंदी नहीं आ पाएगी उससे ज़्यादा लोग यहाँ रहते हैं। कहाँ पर? गाजियाबाद में। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ है? यहीं पर है, ठीक है, तीन हज़ार नौ सौ इकहत्तर और सबसे कम ललितपुर में, फिर सोनभद्र, फिर हमीरपुर, महोबा। आई होप इतना याद हो गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं। पंजाब में क्या है, अनुसूचित जाति वाला परसेंटेज ज़्यादा है, लेकिन हमारे यहाँ जनसंख्या देखा जाए उत्तर प्रदेश में ज़्यादा है।
अब देखिए साक्षरता दर कितनी है, सड़सठ दशमलव छः आठ या सड़सठ दशमलव सात कह सकते हैं, चाहे आप सड़सठ दशमलव छः आठ कहें या सड़सठ दशमलव सात कहें। पुरुष की ये दस बढ़ा दीजिए इसमें सड़सठ में तो सतहत्तर आ गया, और सड़सठ में दस घटा देंगे तो सत्तावन दशमलव दो आ गया। तो ये पूरा आप पॉइंट सीधा पढ़ा करिए, पॉइंट भी पढ़ा करिए सतहत्तर दशमलव तीन, क्योंकि आर ओ आर ओ इस बार देखेंगे पॉइंट में आ गया था, ठीक है। सिंपल ही क्वेश्चन था लेकिन पॉइंट में आता है, काफ़ी लड़कों को, बच्चों को कंफ्यूज किया था। श्रावस्ती, तो याद रखिए महिला साक्षरता सबसे कम श्रावस्ती में है और महिला साक्षरता ओवरऑल कितना है सत्तावन दशमलव दो परसेंट, पुरुष साक्षरता ओवरऑल कितना है सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट, ठीक है। अब देखिए उत्तर प्रदेश में दशकीय वृद्धि दर बीस दशमलव दो या अगर बीस दशमलव जीरो नौ दिया रहे, ये अंतरिम आंकड़ा था, तो बीस दशमलव दो या बीस दशमलव जीरो नौ मतलब दशकीय वृद्धि दर कि दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह में कितनी वृद्धि की है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का लगभग सोलह दशमलव पाँच जीरो परसेंट है। लिंगानुपात नौ सौ बारह एक हज़ार है। उत्तर प्रदेश का लिंगानुपात नौ सौ बारह मतलब एक हज़ार लड़कों पे नौ सौ बारह लड़कियां हैं, जो कि कम हैं बहुत, ठीक है। लिंगानुपात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश छब्बीसवां स्थान है। तो लिंगानुपात की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का छब्बीसवां, अट्ठाईस राज्य हैं, छब्बीस लेके थोड़ी अचीवमेंट हम सब किए हैं, बहुत ख़राब किए हैं, ठीक है। छब्बीसवां स्थान हमारा। सर्वाधिक जनसंख्या वाले ज़िले कौन से हैं? इलाहाबाद है, मुरादाबाद है, गाजियाबाद, आजमगढ़, लखनऊ। तो इलाहाबाद तीन याद करिए, इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद। देखिए सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ रहती है? प्रयागराज, इलाहाबाद, फिर गाजियाबाद, ठीक, कहाँ? गाजियाबाद, ठीक है। तो आप ये दूसरा मुरादाबाद, तब गाजियाबाद, मुरादाबाद फिर गाजियाबाद, ठीक है। तो इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद तीनों में बाद बाद लगा है यहाँ पर जनसंख्या। इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद, आजमगढ़, फिर लखनऊ, ठीक है। घटते क्रम है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या, सबसे कम जनसंख्या। धार्मिक समुदाय में कौन सबसे ज़्यादा है? तो धार्मिक समुदाय में हिंदू सबसे ज़्यादा हैं, इसके बाद मुस्लिम है, ये तो बताने की ज़रूरत नहीं है दोनों। सिख, इसके बाद कौन से आए हैं? सिख तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सिख है। इसके इसके बाद बौद्ध हैं, इसके बाद ईसाई हैं, फिर जैन है, ठीक है। धार्मिक समुदाय के रूप में अगर देखा जाए, ये उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। रोम का प्रकार नहीं है तो डी रोम नहीं होता, एस रैम होता, ई ई पी रोम होता है, ई पी रोम होता है, ठीक है। ये अब देखिए कुछ इनपुट डिवाइस है, कुछ आउटपुट डिवाइस है।
अब देखिए यहाँ पे इनपुट डिवाइस में क्या आ रहा है, ट्रैक बॉल। जैसे माउस होता है ना, मतलब जो आपका वो करना पड़ता है, पॉइंटिंग करना पड़ता है, वैसे ही ट्रैक बॉल एक होता है, ठीक है। ये कौन है, इनपुट डिवाइस। इसी बॉल से तो उसको पॉइंट करते हैं तो उसमें इन होता है ना, कुछ खुलता है कुछ बंद होता है। स्कैनर आपका क्या है, इनपुट डिवाइस। स्कैनर जो आप जा के बाज़ार में स्कैन करते हैं तो वो इनपुट होता है, क्योंकि आप कुछ देते हैं, ठीक है। जॉयस्टिक ये भी है, लाइट पेन ये भी इनपुट है, वेब कैमरा ये भी इनपुट है, क्योंकि आप कैमरा में अपना फेस दिखाते हैं तो आपका फेस जाता है सबके पास, ठीक है। Digitizer, microphone, M I C R, magnetic ink, card reader, B C R, bar code reader, O O M R, optical mark reader, ठीक है, ओ एम आर, ठीक है, जिस पर पेपर देते हैं। ओ सी आर क्या है, optical character reader. Output device है वीडियो, जैसे L C D, L E D, T F T, मतलब L C D, L E D क्या होता है, बाहर आपको सूचना प्रोवाइड किया करता है ना, कुछ देखते हैं तो आपको सूचना ही तो मिल रही है। प्रिंटर है, प्रिंटर भी बाहर ही निकलता है, ठीक है, जैसे कुछ प्रिंट करवाने गए तो प्रिंट निकाल के आप ही दोगे ना, तो वो आउटपुट हुआ। प्लॉटर होता है, ठीक है, बड़ी बड़ी ड्राइंग बनाने में, जैसे आपका सब लोग क्या करते हैं प्लॉटर में, ये जैसे किसी को बैनर बनवाना है, अभी चुनाव चल रहा है, बैनर वैनर बहुत यूज होंगे, तो ये प्लॉटर में ही होता है। स्पीकर आपका, ठीक है, स्पीकर, प्रोजेक्टर आपका, और इस और कोई क्या है, स्पीच सिंथेसाइजर। ये क्या होता है, टेक्स्ट जो मैसेज जो लिखे रहेंगे उसको किस में बदल देता है, वॉइस में बदल देता है, ठीक है, speech synthesizer. C R T monitor ये भी आउटपुट है, एल ई डी मॉनिटर ये भी आपका, कोई भी मॉनिटर होगा वो तो आउटपुट होगा ही। डॉट मैट्रिक्स, ठीक है, line printer, daisy print, wheel printer, ठीक है। तो प्रिंटर है तो प्रिंटर से जब निकलता है तो ऐसे ही जान लीजिए, कुछ उसमें फोटो कॉपी करते तो बाहर ही निकलता है ना, तो प्रिंटर कुछ भी होगा सब आउटपुट होगा, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, हम अपना क्वेश्चन देख लेते हैं। रानी झांसी समुद्री राष्ट्रीय पार्क की स्थापना कब हुई थी, ये हम बताएं क्वेश्चन, अभी बताइए आप। तो ये कब हुई थी, उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। UPPCS 2017 में क्वेश्चन देखिए, इस प्रकार से क्वेश्चन आपके बनते हैं पेपर में, ठीक है। पैटर्न आप जान जाइए किस प्रकार से क्वेश्चन बन रहे हैं, सिलेबस देखिए, बस आपका हो जाएगा, मतलब कुछ ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा National park पूर्णतः शीतोष्ण आल्पाइन कटिबंध में स्थित है? हम क्या कर रहे थे, कुछ ठंडी वाले पूछ लेंगे, कुछ गर्मी वाला पूछ लेंगे। बताइए कौन ठंडी में प्रेजेंट है, कौन गर्मी में प्रेजेंट है। तो आपका कौन है, फूलों की घाटी है उत्तराखंड में है, तो वहाँ पर ठंडी वैसे ही पड़ती है। तो valley of flower national park ये कहाँ है, उत्तराखंड में, ये शीतोष्ण में। नाम दफा कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में आपका नाम दफा। मानस कहाँ है, असम में है, ठीक है, याद रखिएगा।
नेवरा घाटी कहाँ है? तो नेवरा घाटी National park आपका वेस्ट बंगाल में है, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए तीन चार हम बता दिए, आईएएस में सब क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो कितना देखिए सिंपल ही क्वेश्चन है, ऐसे देख लीजिए। जब ये फूलों की घाटी पूछ रहा है तो उत्तराखंड, उत्तराखंड क्या होता है, ठंडी ही ज़्यादा पड़ती है वहाँ पर, बर्फ़ पड़ता है। मिजोरम में स्थित फांगुई राष्ट्रीय उद्यान को किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, किस उद्यान नाम से जाना जाता है अभी हम बताए थे, तो किससे, ब्लू माउंटेन पार्क से नाम से जाना जाता है। हम जल्दी जल्दी कर रहे हैं क्योंकि हम बता दिए हैं। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, उद्यान से होकर बहने वाली नदी। काजीरंगा, तो काजीरंगा से क्या बहता है, कौन सा मतलब ये नदी। अब साइलेंट वैली उद्यान से ये, ठीक है, तो ये इसमें बताना है कौन सा आपका सही है। तो देखिए साइलेंट वैली National park से ये कुंती पूजा बहती है ना, तो ये दूसरा पहला तीसरा तो अगर काजीरंगा से मानस, कार्बेट से ये भी आपका गलत, ठीक है। तो देखिए कार्बेट कहाँ से बहती है, ये रामगंगा, गंगा नहीं रामगंगा है। काजीरंगा आपका ब्रह्मपुत्र से, मतलब काजीरंगा National park से ब्रह्मपुत्र नदी बहती है। साइलेंट वैली से कुंती पूजा, कुंती पूजा जो नदी है ये बहती है, ठीक है, ना कि कावेरी बहती है। तो इसमें सभी गलत लग रहा है, तो ये आपका ये हो। भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कौन सा है? कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। भारतवर्ष का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान तो क्या है? Jim Corbett. निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय उद्यान और राज्य। बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में, बांदीपुर कहाँ है? आपका कर्नाटक में है, तो बांदीपुर कर्नाटक में, ये तो सही सुमेलित है। राजा जी उत्तराखंड में, सिमलीपाल उड़ीसा में, पिन वैली जम्मू कश्मीर नहीं है, हिमाचल प्रदेश में स्थित है पिन वैली, ठीक है। तो ये आपका कौन सा सही है? डी वाला आपको सही नहीं है, यही सही होगा, ठीक है। कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ग्रेट हिमालयन National park कहीं आपका हिमाचल प्रदेश है, हाँ ये सही है। दाचीगम राष्ट्रीय जम्मू कश्मीर सही। गिर गुजरात। कैंपबेल राष्ट्रीय पश्चिम बंगाल नहीं पढ़ाए थे हम, अंडमान एंड निकोबार पढ़ाए थे, ठीक है, कैंपबेल राष्ट्रीय उद्यान। मानस असम, वाल्मीकि बिहार, सलीम अली जम्मू कश्मीर, सुल्तानपुर हरियाणा। सिंपल ही क्वेश्चन था। अंसी, अंसी कहाँ जाएगा? कर्नाटक।
बांधवगढ़ मध्य प्रदेश, भितरकनिका, ठीक है, तो मैच नहीं है ना, तो भितरकनिका गलत है, ये, ये उड़ीसा में है, ठीक है, उड़ीसा में आपका भितरकनिका है। बिसन राष्ट्रीय उद्यान त्रिपुरा, देखिए बिसन के बारे में पूछ लिया गया है, तो बिसन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? त्रिपुरा में है। नेक्स्ट देखते हैं, इंद्रावती कहाँ है? छत्तीसगढ़ में हम पढ़े थे। मोल्लम कहाँ है? इसको महावीर भी कहते हैं, गोवा में है। कलेसर कहाँ है? हरियाणा में है। और बेतवा, बेतवा या बेतला इसको बोला जाता है, तो बेतवा और या बेतला कुछ भी हो तो झारखंड में है, ठीक है। अब यहाँ देखिए अंशी कहाँ है? कर्नाटक। बाल फकरम कहाँ है? मेघालय, एकदम सही है। चंदोली कहाँ है? गुजरात नहीं है, महाराष्ट्र है, ठीक है। ये हेमिस राष्ट्रीय लद्दाख है, तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख है, ठीक है, याद रखिएगा। देख लेते हैं ये नेक्स्ट, सुल्तानपुर कहाँ पर है? कौन सा सुमेलित नहीं, तो सुल्तानपुर आपको उत्तर प्रदेश में नहीं है या हरियाणा में है। सुल्तानपुर एक डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, तो वो, वो मत समझिएगा। सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क पूछा है, देखिए National park पूछा गया, नेशनल। चंदोली कहाँ है? महाराष्ट्र में। इंद्रावती छत्तीसगढ़ में। महात्मा गांधी ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, ठीक है, महात्मा गांधी National park अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। दाचीगम, पापीकुंडा, सरिस्का, बांदी। तो दाचीगम जम्मू कश्मीर हो गया, पापीकुंडा आंध्र प्रदेश हो गया, सरिस्का राजस्थान, बांदीपुर कर्नाटक, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान आपका कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में कभी-कभी नागरहोल अब इसका नाम पड़ गया, ठीक है। बांधवगढ़ मध्य प्रदेश, बांदीपुर कर्नाटक, रोहिला हिमाचल प्रदेश, ठीक, गिर गुजरात, ठीक है, सिंपल है सभी कुछ। और यहाँ देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, तो राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम ये पता होगा आपका, अभी बताए थे उन्नीस सौ पंचानवे में। तो बी का पहला, तो बी का कहीं पहला है ये राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, ठीक, तो है तो, लेकिन यहाँ पर देखिए ये वाला यहाँ होना चाहिए था, दिखा देते हैं, ये वाला यहाँ होना चाहिए तो ये वाला यहाँ, ये वाला यहाँ, ठीक है, तो बी का पहला तभी आएगा, तो ये इसका बी वाला होगा। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज उन्नीस सौ निन्यानवे में, शहरी पूछे तब उन्नीस सौ सत्तानवे में, तो सी का एक बार फिर मिला दीजिए, सी का चौथा है तो ये वाला जब यहाँ आएगा तो सी का चौथा, ठीक है, तो आपका ये वाला सही हो जाएगा।
आम आदमी बीमा योजना, ठीक, ये देखिए आम आदमी बीमा योजना कब लॉन्च हुआ था, अभी हम बताए थे 2007 में। तो एक का तीसरा, एक का तीसरा देखिए एक ही में, ठीक है। पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना, तो ये कौन सा है, ठीक है, तो ये कौन कब आया? पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत में 2021 में आया। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना 2018 में आया। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना 16 में आया। अब देखिए यह स्वदेश है, संकल्प है, स्वनिधि है, स्व आधार है। तो क्या स्वनिधि में क्या स्ट्रीट वेंडर्स हो जो होते हैं, कहाँ गया street vendors, loan for street vendor Svanidhi वाला हो जाएगा। सी का चौथा, तो सी का चौथा यहाँ काट दीजिए, यहाँ काट दीजिए। अब देखिए स्वदेश क्या है, तो स्वदेश आपका स्किल मैपिंग है, ठीक है। संकल्प क्या है, तो कौशल विकास है। स्किल डेवलपमेंट संकल्प से संबंधित है। स्व आधार क्या है, विषम परिस्थितियों में जो औरतें होती हैं उनकी सहायता करना, स्वाधार केंद्र, ठीक है। यहाँ देखते हैं अटल पेंशन, तो अट्ठारह से चालीस बताए ही थे हम आपको, बस इतना ही आज था, ठीक है। तो अगर आपको पसंद आया होगा तो बता दीजिएगा क्या मतलब कमी रह गई, क्या सही था, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को, बता दीजिएगा ऐसे शॉर्ट नोट्स बना के पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।